नमस्कार दोस्तों, मैं आपका स्वागत करता हूं aanav creations में। मैं आपका टीचर अंकित। आपने हमें अभी तक Khabri पे फॉलो नहीं किया है, प्लीज नीचे लिंक मिल रहा है आपको, उस पर फॉलो कर लीजिए। मैं वहां पे ये जो टॉपिक्स हैं वो तो वहां पे क्लियर करता ही हूं, उसके अलावा भी बहुत सारी न्यूज हैं जो हम लोग वहां पे शेयर करते हैं डेली बेसिस पे, बहुत सारी। तो उस पर लिंक पे क्लिक करके आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे Khabri पे। Khabri आप इंस्टॉल कर लीजिए। Okay friends, Google Play Store पे आपको उसका लिंक मिल जाएगा। और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर लीजिए। आइए स्टार्ट करते हैं। Welcome back friends, आज का हमारा टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग है। इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको डिटेल में समझ आ जाएगी। टॉपिक है ये कैसे पता चलेगा कि क्या काम कर रहा है और क्या नहीं। आपने एड्स लगा दी, आपने रैंकिंग कर ली, सब कुछ कर लिया, बट आपको पता कैसे चलेगा कि वो काम कर भी रहा है या नहीं। तो आइए इस चीज को पढ़ते हैं डिटेल में, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। इसलिए आपने कुछ ऑनलाइन विज्ञापन अभियान चलाए और चलाएंगे, और आप यह जानना चाहते हैं कि वह कैसे कर रहे हैं। इस वीडियो में हम बताएंगे कि रूपांतरणों को ट्रैक करके कैसे किया जाए। हम कवर करेंगे कि वे क्या हैं, आप कैसे मापना चाहते हैं और उन्हें ट्रैक करने के लिए किस टेक्निक का आप उपयोग करेंगे उस चीज को यूज करने के लिए। SEM के बारे में सबसे अच्छी चीजों में से एक यह है कि आप इसे माप सकते हैं, वह मूल्य जो आप अपने अभियानों मतलब कैंपेन से प्राप्त कर रहे हैं। ऐसा करने के लिए आप रूपांतरणों को ट्रैक करते हैं जिन प्रमुख क्रियाओं के लिए आप वेबसाइट आगंतुकों को लेना चाहते हैं। ऐसे उपकरण का उपयोग करना जो गूगल या बिंग जैसे सर्च इंजन प्रदान करते हैं। हम सिर्फ एक मिनट में उन तक पहुंच जाएंगे। आइए शुरुआत करते हैं कि आप किस प्रकार ट्रैक करने के लिए रूपांतरण चुनते हैं। कहते हैं कि आप एक प्राकृतिक फोटोग्राफर हैं, नेचर फोटोग्राफर जो ऑनलाइन प्रिंट बेचता है। आपकी वेबसाइट पर रूपांतरणों के रूप में किस प्रकार के कार्यों की गणना हो सकती है? जाहिर है एक आदेश रखना एक महत्वपूर्ण है, लेकिन आप और लोग क्या कर सकते हैं? ठीक है, आपकी वेबसाइट पर एक संपर्क फॉर्म होना चाहिए ताकि संभावित ग्राहक आपको मिल सके। बिक्री के लिए आपके पास और क्या प्रिंट है जैसे सवाल पूछ सकते हैं, या यदि आप विशेष आयोजनों के लिए उपलब्ध हैं। इन चीजों के बारे में भी जानना बहुत जरूरी है। जब कोई इस फॉर्म के माध्यम से एक जांच सबमिट करता है तो वह रूपांतरण भी है। यदि आप ऑनलाइन प्रिंट नहीं बेचते हैं तो क्या होगा? इसके बजाय आप एक स्पष्ट फोटोग्राफर हैं और आपकी साइट का थोक आपके काम एक पोर्टफोलियो है। आपके पास डाउनलोड करने योग्य PDF form में संदर्भ हो सकता है, इसीलिए जब लोग इसे डाउनलोड करते हैं आप इसे रूपांतरण के रूप में ट्रैक कर सकते हैं कि कितने लोगों ने इसको डाउनलोड किया और नहीं।
आपके पास एक लिंक भी हो सकता है जिसे लोग ईमेल के माध्यम से आपकी दरें प्राप्त करने के लिए क्लिक कर सकते हैं। यह एक और तरीका है, संभावित ग्राहक भुगतान करने वाले ग्राहक बन सकते हैं। इसीलिए आपको एक रूपांतरण के रूप में ट्रैक करना चाहिए। इन दो उदाहरणों में हमने विभिन्न रूपांतरणों का उल्लेख किया है। सफल लेन देन, संपर्क फॉर्म सबमिशन और डाउनलोड और अन्य संभावनाओं के बहुत सारे रास्ते हैं जो आप उनको यूज कर सकते हैं। क्या आप सोच सकते हैं कि आप अपने स्वयं के बिजनेस के लिए किन रूपांतरणों को ट्रैक करना चाहते हैं? तो आप वास्तव में इन रूपांतरणों को कैसे ट्रैक कर सकते हैं? खैर, आप सर्च इंजन द्वारा प्रदान किए गए टूल का उपयोग कर सकते हैं या आपको अनुमति देते हैं, या जो कोई भी आपके लिए अपनी वेबसाइट का प्रबंधन कर रहा है, अपनी वेबसाइट के कुछ पृष्ठों पर एक छोटा सा कोड रखने के लिए, जो बहुत जरूरी है। यह जटिल लगता है, पर खासकर यदि आपके पास कोई तकनीकी सहायता नहीं है, लेकिन चिंता मत करिए, हम आपको इसके माध्यम से चलेंगे। आइए प्रकृति फोटोग्राफी बिजनेस पर वापस जाएं और आप एक पूर्ण आदेश ट्रैक करना चाहते हैं, इसीलिए आपको रूपांतरण ट्रैकिंग कोड के लिए उचित स्थान का पता लगाने की आवश्यकता है। आप अपने मुख्य पृष्ठ पर कोड नहीं डालना चाहेंगे क्योंकि वो अच्छा नहीं रहता है। यदि आप ऐसा करते हैं तो आप रूपांतरणों की गिनती करेंगे हर बार कोई आपकी साइट पर जाता है। इसके बजाय आप रूपांतरण ट्रैकिंग कोड स्थापित करेंगे आदेश की पुष्टि पृष्ठ पर। एक ऑर्डर पूरा होने के बाद पेज ग्राहक देखते हैं। इस तरह आप जानते हैं कि रूपांतरण हुआ है। इसके बाद आप ऑनलाइन पूछताछ को ट्रैक करने के लिए निर्णय ले सकते हैं। पिछले उदाहरण की तरह आपको रूपांतरण स्थापित करना होगा। एक पेज पर ट्रैकिंग कोड आगंतुकों को एक जांच सबमिट करने के लिए। उदाहरण के लिए उस पेज पर जो ग्राहक को धन्यवाद देता है उन्हें आदेश दिया है। सही बात है ना? रूपांतरणों को ठीक से ट्रैक करने के लिए आपको कोड को पृष्ठों पर संकलन करना होगा। आपके द्वारा की गई कार्रवाई के बाद ही कोई देख पाएगा उस चीजों को, अदरवाइज वो चीज नहीं देख सकता कोई। कोड स्थापित करने के बाद आपको ऐसी रिपोर्ट मिलनी शुरू हो जाएगी जो आपको बताएगी कि आपको कितने रूपांतरण मिले हैं। यदि बहुमूल्य जानकारी है, यदि आपके पास ऑनलाइन विज्ञापन अभियान काम कर रहे हैं, योग करने के लिए, एक्सरसाइज करने के लिए बिंग या गूगल जैसे सर्च इंजन से ऑनलाइन टूल का उपयोग करके आप ऑनलाइन रूपांतरणों को माप सकते हैं और सफलता के लिए खुद को स्थापित कर सकते हैं। आशा करते हैं आपको हमारी ये वीडियो भी पसंद आई होगी। कोई भी अगर क्वेरी है तो प्लीज उसमें हमें नीचे कमेंट कीजिएगा। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और हमें Khabri पर फॉलो करना भी मत भूलिएगा। Thank you very much, have a good day.